CAPF AC 2022 Mission 250 plus में आज हम डे 28 देखेंगे। इसमें आपका जो रिपोर्ट राइटिंग है उसका पार्ट टू देखेंगे। जो पार्ट वन आपका था डे 23 में आपको टेन आर्गुमेंट वो उसमें दिया गया था, इसी का ये पार्ट टू है, इसमें टेन मोर Argument Topics दिया जाएगा। तो इसमें आज मैं पूरा जब आ, कर लूँगा इस आ, सारे टॉपिक्स को, टेन टॉपिक्स को आपको जब बता देंगे तो ऑलमोस्ट हंड्रेड हो जाएंगे, एक दो वही कमेगा, एग्जैक्ट मैंने काउंट नहीं किया, लेकिन ऑलमोस्ट हंड्रेड के आसपास वो टॉपिक हो जाएंगे। तो आप इन सारे टॉपिक्स को आ, करो, सर्च करो, उसके ऊपर स्टडी करो। The more you read and study about that better it will be. आप ऑलमोस्ट इन हंड्रेड टॉपिक्स को कर लोगे और इंक्लूडिंग बहुत सारे आप लोग हो इसमें से टेस्ट लिखे हो, तो जो टेस्ट है, टेस्ट का ऑलरेडी आपको फीडबैक मिला है, ऑलरेडी आप उस चीज़ को और इसको कर लोगे तो चीज़ों को कर सकते हो, कर लोगे आप। कहीं भी ये मानो कि जो यूपीएससी के टॉपिक्स होते हैं वो ऐसा नहीं है कि वही टॉपिक आ जाएगा, लेकिन जब आप डाइवर्स टाइप के टॉपिक करते हो, डाइवर्स टाइप के टॉपिक पे वर्क करते हो, तो आपको एटलीस्ट एक आइडिया रहता है कि हम इसमें लिख सकते हैं लिटिल चेंजेस करके। ओके, सो इसमें से आज का जो टॉपिक है one nation one ration card. अब ये लगेगा कि ये स्कीम तो पुराना है, yes no doubt this is true कि ये पुराना है, लेकिन ये जो पहले लिमिटेड स्केल पे, लेकिन अब ये जो है ऑल इंडिया लेवल पे ये एक तरह से one nation one ration card portability जो है वो हो गया है। और थ्योरेटिकली एटलीस्ट ये जो है ऑल इंडिया लेवल पे हो गया। प्रैक्टिकली समटाइम लिटिल डिफिकल्टी होती है, किसी चीज़ का जो प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन होता है वो उसमें से टाइम लगता है। टाइम इस वजह से लगता है कि इंडिया इतना बड़ा कंट्री है, इसमें इतने ज़्यादा पॉपुलेशन है, इतने ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन है, इतने ज़्यादा लोग इधर से उधर मूव करते हैं वर्क के लिए, तो उसमें से प्रैक्टिकलिटी में लिटिल डिफिकल्टी आती है, लेकिन थ्योरेटिकली जो है वो कर दिया गया है। तो one nation one ration card scheme के बारे में, उसके एडवांटेज मेनली कि अभी क्या पहुंचा है, क्या होना चाहिए, ये आपको बहुत ज़्यादा फोकस नहीं कि वो स्कीम क्या है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसके लिए क्या कर रही है, उसमें क्या एडवांटेज हैं, जो पीपल हैं उसके क्या एडवांटेज हैं, और एक तरह से अभी तक क्या उसका प्रोग्रेस है, तो इसके बारे में इसमें आपको लिखना है। टॉपिक नंबर ट्वेल्व देखोगे, sustainable development goal achievement of India. Sustainable development goal जो है ट्वेंटी फिफ्टीन से लेकर के ट्वेंटी थर्टी तक आपका है। तो ट्वेंटी थर्टी तक आपका, ठीक है, ट्वेंटी थर्टी तक टारगेट है। इसका मतलब है कि आप जो है मिड वे में पहुंच रहे हो, मिड ये इसका पहुंच रहे हो, और इंडिया इस समय सेवेंटी फाइव ईयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस भी सेलिब्रेट कर रहा है। तो अब तक जो हमने क्या किया, जैसे इसके पहले देखोगे एमडीजी था, मिलेनियम डेवलपमेंट गोल, तो एमडीजी टू थाउजेंड में से टू थाउजेंड फिफ्टीन तक, तो एमडीजी में आपके पास एट गोल्स थे।
और इसमें आपके पास 17 गोल्स हैं। तो 17 गोल्स ऐसा नहीं है कि आप सारे गोल्स को लिखने लगोगे, लेकिन इन रफ में कुछ चीजें जो हैं कि हमारा कहाँ तक अचीवमेंट, कुछ चीजें अचीवमेंट हुई है या नहीं, क्या गवर्नमेंट को करना चाहिए, ये आपको बताने की जरूरत नहीं है कि हम इसमें 17 है, नहीं को जानते हो तो 17 है, उसमें एक दो चीज को लीक हो, ये बोलो कि इंडिया में ये प्रोग्रेस है। किसी भी चीज को हम परफेक्ट में जाने ये जरूरी नहीं होता है और ऑलमोस्ट नहीं जानते हैं हम परफेक्ट में। दिस इज ट्रू कि हाँ कुछ स्पेशल टॉपिक है, जैसे मान के चलो कि ये टॉपिक जो हमने दिया आप उसको अच्छा से प्रिपेयर करके गए और वही टॉपिक आ गया, तब तो आप अच्छा से लिख दोगे। लेकिन यदि कोई टॉपिक ऐसे आता है तो परफेक्ट इंफॉर्मेशन किसी के पास नहीं होता है। अब ये जो है परफेक्ट इंफॉर्मेशन नहीं है तो हमें परफेक्ट मार्क्स भी नहीं मिलता है। लेकिन हमारा क्या टारगेट है कि टेन मार्क्स का कोई टॉपिक है तो हमारा टारगेट होना चाहिए five marks, six marks, up to seven marks, लेकिन नॉर्मली आप फोर से सिक्स के बीच में ये करना है, क्योंकि परफेक्शन बहुत मुश्किल होता है। उस थ्री आवर्स में आपको सारे टॉपिक्स पर वर्क करना होता है और किसी को ऐसा नहीं है कि किसी एक टॉपिक में हम वन मार्क एक्स्ट्रा प्राप्त करने के लिए किसी में थ्री मार्क्स लूज कर दें, तो ये हमारे लिए बुद्धिमानी नहीं है। नेक्स्ट आपका है online sex, child sexual abuse, जो आज की डेट में ऑनलाइन आपके बहुत सारे चीज़ें जो स्टडी के थ्रू या बच्चे जो हैं बहुत सारे चीज़ों को देखते हैं, बहुत सारे साइट को एक्सेस करते हैं, यूट्यूब चैनल से लेकर के सोशल मीडिया, इंटरनेट जो ब्राउज़र और सारे, तो उसमें जो है ऑनलाइन चाइल्ड सेक्सुअल एब्यूज़ की घटनाएं भी हो रही है। और वो जो है एक बच्चा है उसके मेंटेलिटी पे बैड इम्पैक्ट पड़ता है, उसका बुरा इम्पैक्ट पड़ता है। तो इस संबंध में जो भी चीज़ें हैं, जो कुछ है इसके संबंध में ये अभी एक तरह से डेटा आप यदि जानते हो ये तो डेटा आप कुछ लिखोगे कि क्या हो रही है, टाइप्स लिखोगे कि किस ढंग से वो बच्चे जो हैं उससे प्रभावित होते हैं, और उसके बाद आप कुछ डेटा है तो वो लिखोगे और गवर्नमेंट का रेगुलेशन इस डायरेक्शन में जो है वो उसके बारे में लिखोगे। नेक्स्ट है अमृत सरोवर मिशन। अमृत सरोवर मिशन जो है वो U U UT of J and K से स्टार्ट हुआ, इसकी ये इनॉग्रेशन वहाँ से कि ये योजना, और अदरवाइज देखोगे कि पहला जो सरोवर इसमें बन करके जो यूपी में तैयार हुआ। तो ये अमृत सरोवर मिशन जो है ये एक बहुत अच्छा इनोवेटिव आइडिया है कि हर डिस्ट्रिक्ट में आपको जो अमृत सरोवर का निर्माण करना है। ऑब्वियसली अमृत काल में जब प्रवेश कर रहे हो तो अमृत तो किसी न किसी जगह जमा करना होगा ना, ताकि लोग, तो ये वाटर है, जल ही जीवन है, आप ये जानते हो। तो जो अमृत सरोवर मिशन है एक अच्छा स्कीम है। बहुत सारी जो योजनाएं होती है वो थ्योरेटिकली योजनाएं सही है लेकिन ग्राउंड इम्प्लीमेंटेशन में प्रॉब्लम होता है। आप बहुत जगह देखोगे कि गांव में या शहरों में बहुत सारी लेक्स हैं, तालाब हैं, ये नहरें हैं, और लेकिन प्रॉब्लम क्या होता है ना कि उनके मेंटेनेंस में, जैसे अब मैं देखता हूँ बैंगलोर जैसे शहर में बहुत सारे लेक्स थे, लेकिन प्रॉब्लम क्या हो रहा, एक तो इंक्रोचमेंट, उसके बाद लेक में प्रॉपर सफाई नहीं होती रही है, उसके बाद बहुत सारे लेक वगैरह में क्या है कि जो आपका वाटर है, खास करके इंडस्ट्रियल जो आपका गार्बेज और उसके जो टॉक्सिक वाटर है वो सब आपका जा रहा है, तो वो हार्मफुल हो रहा है। अदरवाइज जो योजनाएं वो होती है वो सही। तो ये अमृत सरोवर मिशन जो है एक अच्छा स्कीम है, उसके बारे में एटलीस्ट आपको ऐसे भी जानना चाहिए, पेपर वन में भी आपका आ सकता है। नेक्स्ट है वुमेन इन इंडियन जुडिशियरी ट्वेंटी ट्वेंटी जो सेवन में ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन यानी कि जब आज़ादी के 80 साल हम पूरे करेंगे तो कुछ दिन के लिए ही सही, लेकिन पहली बार इंडिया में चीफ जस्टिस एक महिला होंगी। हम आ, इंडिया में प्राइम मिनिस्टर देख चुके हैं, lady prime minister, in fact prime minister तो one of the most powerful रही, लेकिन रिसेंटली देखो दूसरी प्रेसिडेंट ने भी ओथ ले लिया है, ऑफिस ज्वाइन कर लिया है। तो ये एक बहुत प्रेस्टिजियस मूवमेंट इंडिया के लिए भी है कि भारत में जो पहले एक तरह से जो ट्राइबल प्रेसिडेंट बने हैं और वो भी महिला, तो ये दूसरी जो सेकेंड वुमेन है जो इंडिया में राष्ट्रपति बनी है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया एक तरह से इंडिया एज ए यूनियन को रिप्रेजेंट करते हैं, जो फर्स्ट सिटीजन ऑफ इंडिया हैं, all the three arm forces के हेड होते हैं। तो even if she is not having real power in the sense की देखो कुछ प्रेसिडेंट इंडिया में हुए हैं जिनका अपना स्ट्रेचर रहा है, कुछ ऐसे राष्ट्रपति हुए हैं जिनका अपना स्ट्रेचर नहीं रहा है। इनफैक्ट जैसे फर्स्ट जो वुमेन प्रेसिडेंट थी प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, तो प्रतिभा देवी सिंह पाटिल के पास रियल में एक्चुअल में कोई अपना प्रॉपर स्ट्रेचर नहीं था, चलो लेकिन बनी थी। उसी प्रकार द्रौपदी मुर्मू जो हैं उनके पास अपना जो प्रॉपर कैपिटल नहीं है कि जिसमें वो आ, खड़ी रह पाएँ या जो भी है, बट एनीवे कहीं ना कहीं सही डायरेक्शन है, अच्छा है, एक शुरुआत है कि एटलीस्ट एक जो ट्राइबल हैं उनको भी मौका मिला है। और ऐसा नहीं है कि ये फर्स्ट डायरेक्ट इनको प्रेसिडेंट बना दिया गया, इसके पहले वो झारखंड की गवर्नर रह चुकी हैं और इनके पास जो भी है उड़ीसा से बिलोंग करती हैं। हाँ, कुछ ना कुछ हर चीज़ में पॉलिटिकल माइलेज होता है, जो पार्टी किसी को कैंडिडेट बनाती है, बट एनीवे किसी भी मोटिव से हो, गुड स्टेप है। तो ऐसे ही वुमेन जो है ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन में if all things remain same, क्योंकि फ्यूचर के बारे में हम नहीं जानते हैं, but if things remain same If things that are working in right track, और जिस ढंग से चीज़ें वर्क कर रही है तो, तो 2027 में women first as a CJI India की होगी। लेकिन अभी भी क्या है, we have to long travel long mile, तो क्या होना चाहिए इसमें नहीं, क्या है स्थिति, उसके बारे में आपको लिखना है। आज़ादी से आज तक लिमिटेड नंबर ऑफ फ्यू जजेस सुप्रीम कोर्ट में, तो सिर्फ ये नहीं है इंडियन जुडिशियरी है तो आप सुप्रीम कोर्ट पे नहीं जाओगे, ये तो जस्ट हम एग्जांपल दे रहे हैं। हाई कोर्ट का देखोगे, लोअर कोर्ट का देखोगे, ये सारे चीजों को देखोगे। Topic number sixteen, asset monetization scheme of government of India. Government of India ने एसेट मोनेटाइजेशन ये किया, लागू किया। इसके तहत जो है कि बहुत सारे जो हमारे एसेट हैं वो एसेट यदि अनयूज्ड हैं तो उसका कोई मतलब नहीं होता है। जैसे फॉर एग्जांपल लो कि आपके पास दो घर है, उस दो घर में एक घर में आप रहते हो और दूसरे घर को शायद आप खाली रखे हुए हो। अब उस खाली घर में कहते हैं ना कि सो घर है वो घर तभी रहता है जब लोग उसमें रहते हैं। ओके, सो इसमें जो बहुत सारे, अब दूसरा घर है तो खाली रख लोगे तो एक तो आपको टेंशन रहेगा कि इसमें कुछ ये, तो या तो एक केयर टेकर को रखोगे तो आपको एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ेंगे उस केयर टेकर को, वो देख रेख जो करेगा। लेकिन उसी को हम ये क्या करें कि किसी को दे दें किराए पे, तो वो सपोज टेन थाउजेंड ही दिया, डिपेंडिंग ऑन कि कैसा लोकेशन पे आपका है, कैसा घर का कंडीशन है। हाँ, अब एक कंडीशन ये होता है कि वो ऐसा आदमी को ना दें या इतना दिन वो वो चीज़ टर्म्स एंड कंडीशंस आप प्रॉपर ये कि वो हमारा घर ही कब्जा कर ले, वो हम सिचुएशन नहीं करेंगे। लेकिन ऐसे तो उसी प्रकार एसेट मोनेटाइजेशन स्कीम कि बहुत सारी जो एसेट्स हैं, जो हमारे इनफैक्ट एसेट्स जब हम बोलते हैं तो जनरली लैंड के टर्म में, इसमें जो है कि लैंड है या कोई अदर इंफ्रास्ट्रक्चर लिटिल वो हाफ बिल्ट है, तो उसको हम एटलीस्ट ऐसे रखें तो उससे कोई फायदा नहीं होगा। लेकिन हम उसको लीज पे किसी को दे दें five years, ten years, twenty years whatsoever, तो उसमें से कुछ तो फायदा होगा, कुछ तो होगा। अब गवर्नमेंट है ऑलरेडी उसके पास पैसे कम होते हैं, ऑलरेडी कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के ड्यूरेशन में देखा आपने कि जो टैक्सेशन गवर्नमेंट के कम हो गए, एक्सपेंडिचर बढ़ गए, तो गवर्नमेंट ऑलरेडी जो है बहुत ज़्यादा फिस्कल डेफिसिट में चल रही है। तो कहीं ना कहीं इस चीज़ को गैप करने के लिए ये एक अच्छा स्टेप है। नेक्स्ट है freebies of political party. Recently देखोगे कुछ टाइम पहले जो है आरबीआई ने एक रिपोर्ट पेश किया, उसमें देखा कि जो बहुत सारे स्टेट हैं उनकी स्थिति जो है बहुत बुरी हो गई है फाइनेंशियली, क्योंकि आप फ्रीबीज लॉन्च कर देते हो कोई भी, जैसे कुछ चीजें हैं, मान के चलो एजुकेशन है, हेल्थ केयर है, तो उसको हम फ्री भी प्रॉपर तरीका से नहीं कह सकते हैं, लेकिन आप मुफ्त इलेक्ट्रिसिटी, मुफ्त वाटर और ये सारी चीजें दे रहे हो तो वो फ्रीबी के कारण क्या है, स्टेट के फाइनेंशियल स्टेटस पे फर्क पड़ता है।
और उसके कारण क्या है, स्टेट जो है अधिक से अधिक कर्ज पे जा रहे हैं। आपने अभी एग्जाम्पल देखा श्रीलंका, श्रीलंका की क्या स्थिति हो गई है। तो जो फ्रीबी आप देते हो, कुछ चीजों को हम फ्रीबी के टर्म में नहीं देखते हैं, कुछ चीजों को देखते हैं कि सोशल, जैसे आप किसी बच्चे को एजुकेशन दे रहे हो तो आप उसको फ्रीबी एक तरह से नहीं दे रहे हो, क्योंकि यदि वो अच्छा एजुकेटेड होगा तो वो कंट्री के लिए अधिक रिसोर्सेस जनरेट करेगा। मान के चलो कि एक बच्चा है, वो प्रॉपर तरीका से पढ़ गया, तो यदि वो ऐसे थ्री हंड्रेड रुपी पर डे में वो काम करता, अब वो ऐसे three thousand rupee per day में काम कर रहा है, वो हो सकता है आपके कंट्री के लिए डॉलर अर्न कर रहा हो, वो आईटी फील्ड में हो या किसी ग्लोबल कंपनी में जाए और वहां से वो डॉलर, या फिर कोई वो इनोवेशन करे। लेकिन यदि उसको आप प्रॉपर पढ़ने का मौका नहीं देंगे तो क्या करेगा, मजदूरी करेगा वो डेली वेज अर्नर के तौर पे। तो उसका जो इतना उसका ही पास इनकम नहीं होगा कि वो अपना ही शायद पेट पाल पाए। और वो टैक्स, अब एक जो पर्सन है वो सपोज थ्री थाउजेंड हर डे अर्न कर रहा है, इन द सेंस डेली जो थ्री थाउजेंड जिसको मिलता है उससे उस ढंग से नहीं मिलता है, मंथली में ही मिलेगा या जो भी है मंथली जनरली मिलता है सैलरी। तो अब क्या है, सरकार को टैक्स देगी, तो यानी कि सरकार के पास एक्स्ट्रा जो होगा पैसे आएंगे, रिसोर्सेस आएंगे और हमारी जीडीपी भी बढ़ेगी। तो जो फ्रीबी है पॉलिटिकल पार्टी के जो देती है वो कहीं ना कहीं ये आपको ये नहीं करना है कि फ्रीबीज है वो हानिकारक है, ये वो जो सॉरी फ्रीबीज है वो हानिकारक है, दैट्स फाइन, कि ये पार्टी कर रही है और ये पार्टी को नहीं करना चाहिए, पार्टी को ये करना चाहिए, नहीं, जो सिचुएशन है उसके अनुसार आपको ये करना है कि फ्रीबीज से क्या क्या प्रॉब्लम होते हैं जो दे रहे हैं, जो एज सच सिचुएशन है। Importance of caste census. Caste census के लिए देखोगे कि बहुत सारे स्टेट जो हैं, क्योंकि अब हर कास्ट का जैसे देखा जाए तो 1931 में देखा जाए तो कास्ट सेंसस एक तरह से एसईसीसी हुआ मान के चलो। अब 2011 में हुआ, 2011 में भी एसईसीसी हुआ, लेकिन 2011 वाला डेटा जो है पब्लिश नहीं किया गया। तो ये डिमांड पार्टी का चल रहा है कि जो डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टी है जिनको लगता है कि अपना हमारा उससे माइलेज मिलेगा, ऐसा नहीं, बहुत सारे सेक्शन ऑफ सोसाइटी को भी एडवांटेज मिलना चाहिए आ, कि कुछ ऐसे कास्ट हैं जो अभी भी पिछड़े हुए हैं, उन्हें गवर्नमेंट जॉब्स या डिफरेंट स्कीम्स का प्रॉपर जितना एडवांटेज मिलना चाहिए था, जितना बेनिफिट मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है, तो वो एक तरह से कास्ट सेंसस में होगा। तो इंपॉर्टेंस ऑफ कास्ट सेंसस, तो ये क्या हो सकता है इस चीज से कास्ट सेंसस का इंपॉर्टेंस। नेक्स्ट आपका है significance of Indo Pacific for India. तो इंडो पैसिफिक जो है एरिया है उसका क्या सिग्निफिकेंस इंडिया है। इंडिया एक इमर्जिंग पावर है, इमर्जिंग ग्लोबल पावर है, वो इकोनॉमी के टर्म में हो, मिलिट्री के टर्म में हो, स्ट्रेटजिक टर्म में हो। जैसे आप ये देखोगे कि हमने जो क्वाड है क्वाड, तो क्वाड का इंडिया एक इंपॉर्टेंट पिलर है, तो जो सिग्निफिकेंस है इंडो पैसिफिक का वो इंडिया के केस के लिए और इंडिया के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट स्थान रखता है, तो उसके संबंध में चीज़ों को देखोगे। लास्ट टॉपिक आपका इसमें है कि domestic systematically important bank D SIBs. तो एक आपका ग्लोबल सिस्टमेटिक इंपॉर्टेंट बैंक होता है, तो लेकिन इंडियन जो बैंक खास करके हैं तो ये इंडिया के कंटेक्स्ट में मेजोरिटी जो आप रखोगे, अब इसमें even if it is not given but चूंकि डी सिब्स दिया हुआ है तो आपको मेजोरिटी जो है वो इंडिया के केस में ही रखोगे। कुछ जो होते हैं जी सिब होते हैं, यानी कि globally global systematically important bank, तो बहुत सारे जैसे लेमन ब्रदर्स हो गए, सिटी बैंक हो गया, और बहुत सारे जो हैं उसका जो है ग्लोबल रूप से उनका जिनका प्रेजेंस है वो उनका ग्लोबल सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक है। लेकिन हमारे केस में जो मेजोरिटी ऑफ बैंक है, तो मेजोरिटी ऑफ बैंक भी नहीं है, इनफैक्ट हमारे पास अभी शायद थ्री एस आई बी हैं, तो ये एक एस बी आई है, एक आई सी आई सी आई है और एक एच डी एफ सी है, शायद एग्जैक्ट अभी देखोगे तीन तीन ही होंगे मेरे अनुसार। तो जो ये थ्री बैंक्स हैं तो उनका क्या क्राइटेरिया है, किस क्राइटेरिया के आधार पे domestically systematic important bank decide किए जाते हैं और उससे क्या, क्योंकि बैंकिंग जो है वो किसी भी देश का आज का जो सिस्टम है, आज का जो इकोनॉमिक कंडीशन है, बैंकिंग एक तरह से बहुत कारगर है। जस्ट गांव में कुछ ऐसे लोग हैं जिनके पास मान के चलो बैंक अकाउंट ना भी, अब आज के डेट में बैंक अकाउंट ऑलमोस्ट सबके घर में है। एक टाइम था जैसे मैं ट्वेंटी इयर्स बैक जाऊं तो इनफैक्ट 2001 की मैं बात बता रहा हूँ, 2001 में जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास बैंक अकाउंट उस समय नहीं था, तो आ, हुआ कि एसबीआई में बैंक अकाउंट खुलवाना है, तो मैंने एक आदमी से बात किया कि ठीक है खुलवाना। उन्होंने बोला कि ऐसा है कि फिर हुआ कि पिताजी के पास भी एसबीआई में अकाउंट नहीं है, तो हुआ कि चलो उनको भी खुलवाना, तो बोले कि एक ही किसी का खुल पाएगा, तो मैंने बोला ठीक है उनके पिताजी का ही खोल दो, मेरा तो मैं चलो बाद में भी खुलवा लूंगा। तो एक तरह से मैंने फिर आइडिया ड्रॉप कर दी। जब मैंने इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन ली 2007 में, तो फर्स्ट टाइम एक तरह से अपना बैंक अकाउंट खुलवाया, तो समझ सकते हो। और आज हर घर में जो बच्चा है वो in fact six year seven years eight years का है, उसके पास भी बैंक अकाउंट है। तो बहुत सारे जो बैंकिंग सिस्टम है वो बहुत फायदा हुआ है। थोड़ी देर के लिए अब मानो अभी फिलहाल कि बैंकिंग सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम आ जाए, जस्ट एसबीआई में कोलैप्स कर जाए, तो समझ सकते हो इंडियन इकोनॉमी की क्या स्थिति, इसकी इतनी कंटेजियस इफेक्ट होगा। तो इस वजह से डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक में जो होता है कि यानी कि बैंकों को, इन बैंक को एटलीस्ट हम फेल नहीं होने देंगे, इन बैंक को प्रोटेक्ट करने के लिए हम हर वो चीज करेंगे। आज भी देखो फॉर एग्जाम्पल जैसे गाँव में आप रह रहे हो तो शायद हो सकता है कैश से इधर से उधर या फिर नहीं कुछ है तो आप अनाज से भी जो चेंज एक्सचेंज कर लोगे चीज़ों को, लेकिन शहर में कोई रह रहा है, सैलरी उसको मिली, अब बैंक काम नहीं कर रहे हैं तो सैलरी का क्या, आप सैलरी नहीं खाओगे ना। अब दुकानदार बोलेगा भाई कैश दो, कैश तो उसके पास नहीं है, बैंक सिस्टम बैंकिंग वर्क नहीं कर रहा, आप अपना तो प्रिंट नहीं कर दोगे।
तो बैंक जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसमें आपका डीसीप्स के बारे में पढ़ोगे। अब हो सकता है डीसीप्स के बारे में आप जब पढ़ोगे तो आपको पेपर वन में भी काम आएगा। अब सिग्निफिकेंस ऑफ इंडो पैसिफिक, अब इंडो पैसिफिक के बारे में डिटेल पढ़ोगे तो आप इसमें भी फायदा हो सकता है। इंपॉर्टेंस ऑफ कास्ट सेंसस पढ़ोगे तो शायद उसमें भी फायदा हो सकता है पेपर वन में भी। तो बहुत सारी चीज़ों को आपको integrated way में देखना है, किसी को भी आप अलग डायमेंशन में नहीं देखोगे, सारे को integrated way में देखोगे। तो इस ढंग से हमने जो आर्गुमेंट ये रिपोर्ट का टॉपिक कंप्लीट किया, तो ऑलमोस्ट आपके हंड्रेड टॉपिक के करीब करीब कंप्लीट हो गए हैं। ये जो आपकी जर्नी है, मैं हमेशा बोलता हूँ जो मेरे से हो सकता है, जितना मैं कर सकता हूँ वो कंटिन्यू कर रहा हूँ और करता रहूँगा, आपके साथ हमेशा जुड़ा हुआ हूँ। जो भी कुछ इशू है, देखो जो जेन्यून जिनके भी क्वेश्चन रहते हैं मैं रिप्लाई करता हूँ जितना पॉसिबल। अब फॉर एग्जांपल हर कोई बोलोगे कि कॉपी हमारा चेक कर दो, तो ये मेरे से नहीं पॉसिबल हो सकता ना किसी के लिए। मैं हमेशा बोलता हूँ कि आप किसी को भी फाइंड करो, आप अपने family member, friend, senior, junior, whosoever is there, और वो यदि आपको फीडबैक प्रोवाइड करा रहे हैं तो आप उनसे एडवांटेज लो। अब फॉर एग्जांपल बहुत सारे स्टूडेंट्स हमसे जुड़े हुए हैं, तो सब अचानक दे दोगे तो नहीं कर सकता हूँ ना मैं, इस वजह से पे, पेड में भी लिमिटेड लोगों को आ, ये करता हूँ। पेड इस वजह से भी सर्वाइवल के लिए जरूरी होता है। आप किसी भी चीज़ को जीरो पे कभी नहीं कर सकते हो। वो यदि कोई कर रहा है तो कहीं ना कहीं उसे और अदर से आ रहा, या फिर वो अपना फ्यूचर, ये हमने भी बहुत सारी चीज़ों को किया। इनफैक्ट देखोगे कि बहुत सारे टाइम हमने भी फ्री किया, लेकिन हमेशा आप लॉन्ग टर्म में सर्वाइवल नहीं हो सकता है। That you have to understand. फिर भी आ, किसी को भी कुछ भी क्वेश्चन क्यूरी है आ, तो ऑलमोस्ट देखो जैसे हमने हंड्रेड जो बोला था टॉपिक्स, तो वो करीब आपको प्रोवाइड कर दिए। अब इन सारे टॉपिक्स पे वर्क करो, और जो पेपर वन का है और बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको आ, मैंने बोला है, तो वो उस चीज़ को मैं कंटिन्यू करता रहूँगा जब तक इनफैक्ट आपका एग्जाम होगा सेवेंथ को है तो सिक्स सिक्स को भी मैं आ, कोई ना कोई वीडियो बना करके आपको एटलीस्ट कम से कम है मोटिवेशन से लेकर के हर चीज़ आपके साथ हूँ। Okay, thank you.